नमस्कार RS अन्नपुर्णा की चन में आपका स्वागत है आज बहुत ही टेस्टी सौफ्ट और जालेदार हम मक्के के आटे से इडली बनाएंगे तो चलिए बनाते हैं हमने एक बड़ा चमच तिल गर्म कर लिया है उसमें डालेंगे एक छोटा चमच राई एक चमच चने की दाल और एक चमच सफे धुली उड़त की दाल और दो पिंच हिंग इन सब को हम एक दो सेगेंड के लिए पका लेंगे अब हम इसमें डाल देते हैं हरी मिर्च दो हरी मिर्च बारी काटके डाला है 15 कड़ी पत्ते जिसे हमने छोटे ठुकड़ों में तोड़ लिया है एक इ मक्के का आटा गैस का फ्लेम हम लो रखेंगे और लो फ्लेम पे हम मक्के के आटे को दो से तेन मिनट के लिए भून लेंगे ताकि इसका कच्च्चपन चला जाए तो दो से तीन मिर्ट तक हम इसे कमाच पे भून कर अलग बतल में निकाल लेते हैं और इसमें डालेंगे एक कप दही, दही को अच्छी तरह फेट के डालना है और इसमें हम थोड़ा थवा पाइन डालते हुए इसका एक गाढ़ा गोल बना लेंगे बिना लम्स पड़े हमें इसका एक गाढ़ा गोल बना लेना है तो देखे बेटर तयार है अब इसमें डालेंगे धनिया पत्ती, स्वाधनुसा नमक, आधा चमच हल्दी पावडर इन सबको भी अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं तो देखे बेटर रेडी है जिस तरह हम इडली का गोल बनाते हैं उसी तरह हमें इसका तयार करना है न तो ज्यादा गाढ़ा नहीं पतला इस तरह दक्षब हमारा बेटर तयार होना चाहिए अब हम इसे पास साथ मिनट के लिए ढखके रख देते हैं तब तक हम इडली वर पकलत अधार हम् रख लेते हमें अब हम इस बेटर में । डालेंगे एक चम्मस आइनो या या फीर एक पैकेज़ जो इनो का आता है उसे हम ढालेंगे दो चम्मस पाइन डालेंगी और इसे अच्छी तरह हलके हाथों से mix करना है ज्यादा इसे हमें फेटना नहीं है बस हलके से अच्छी तरह mix कर लेना है बिकुल fluffy हो गया है और देखें बिकुल soft fluffy हो गया है अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा plate में डाल देंगे बहुत ही टेस्टी इडली बनके तयार होती है आप ज़रूर ट्राय करें इधर पानी अच्छी तरह गर्म हो चुका है तो हम एक एक प्लेट इसमें लगा देते हैं और 15 मिनट के लिए हम मेडियम फ्लेम पे इसे पका लेंगे 15 मिनट के बार देखें इडली हमारी बनके तयार है इसे हम थंड़ा होने देंगे agर्म में इडली अगर निका लेंगे लै तो इडली हमारी तूट जाती है इसलिए विकुल इल्ली को अच्छे से ठंडा हो जाने दे उसके बाद ही हम इसे निकालेंगे तो चाफुस की सायता से इसे हम पहले से निकाल लेते हैं बहुत ही आसानी से निकल जाता है बहुत ही तेश्टी इडली बनके त्यार हुई है आप इस इडली को हरी चटनी के साथ मुख़ली की सकते हैं बहुत ही टेश्टी लगती है हमने थोड़ी सी धनिया और नारियल लेकर इसकी चटनी बना कर तयार किया है इसके साथ सब किया है वीडियो अगर पसंद आई हो तो प्लिस लाइक करे शेयर करे सब्सक्राइब करे और बेल आइक हो जरू तबाए ताकि आने वाली इने वीडियो आप तक जल सजल पहुँ सके धन्यवाद